Madrasa Act को लेकर supreme court के फैसले के बाद जमीयत के सदर मौलाना महमूद मदनी से बात की Salaam TV की टीम ने। आइए सुनते हैं।
यूपी हाईकोर्ट के फैसले को लेकर supreme court ने आज एक बड़ा फैसला दिया है। Supreme court ने उत्तर प्रदेश हाई कोर्ट के फैसले को रद्द करते हुए Madrasa Act को बरकरार रखा है। हालांकि कई कंडीशंस भी लगाई गई हैं। क्या कुछ है वो मामला, किस तरीके से देखते हैं? मेरे साथ जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद असद मदनी साहब मौजूद हैं। मदनी साहब, supreme court का एक बड़ा फैसला है और कहीं ना कहीं कौम के लिए अगर मैं बात करूं, मुसलमानों के लिए बात करूं कि एक इदारा था जहां से वो अपनी शुरुआती या दीनी तालीम हासिल कर सकते थे। इस फैसले को आप कैसे देखते हैं?
दो बातें हैं इसमें। एक तो ये सिर्फ कौम का मामला नहीं है, मुल्क का मामला है। हमारा मुल्क कसीर कौमी मुल्क है, अलग अलग ज़बानों के बोलने वाले, अलग अलग भाषाओं के, अलग अलग मज़हबों के लोग हैं और ये इसकी खूबसूरती है, इस मुल्क की यही खूबसूरती है। अब मदरसे को ऐसा प्रोजेक्ट किया जा रहा था, उत्तर प्रदेश के अगर मदरसे के कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे, जैसे बहुत बड़ी सरकारी मदद सिर्फ मदरसों को दी जा रही है, हालांकि ये सिर्फ मदरसों के लिए नहीं,
ये तो आपसे बेहतर कोई नहीं जान सकता क्योंकि आप इतने बड़े बड़े इदारे आप लोग खुद चला रहे हैं।
सिर्फ मदरसों के लिए नहीं बल्कि ये तो गुरुकुल्स के लिए और दूसरी कौमों के भी इदारों के लिए ये है। और ये आ, कितना इसका फ़ायदा हुआ है कितना नहीं हुआ, ये एक अलग सब्जेक्ट है, लेकिन मोटे तौर पर हम ये कहना चाहते हैं कि हाई कोर्ट ने ज़मीनी हकीकत को और कानून के, जिस कानून के तहत ये
एक्ट बना था,
सिस्टम, जिस एक्ट के तहत ये सिस्टम चल रहा था, उसको समझे बगैर, उसकी रूह को भी नहीं समझा, उसको भी नहीं समझा, उसके बगैर एक फ़ैसला दिया था। तो मैं इसके लिए supreme court का आज के फ़ैसले को एक खुश आइंद, एक ऐसी ऐसा फ़ैसला समझता हूँ कि ये चीज़ों को सही डायरेक्शन में ले जाएगा, आगे भी इसका लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट होगा इस फैसले का।
आपने अपने बयान में कई बार कहा है कि हाई कोर्ट से कई ऐसे फैसले हुए जो supreme court में रद्द हुए, जिसकी लड़ाइयाँ आप लोगों ने लड़ी हैं। और इस
बात यह है कि ये हमारी शिकायत है कि कोर्टों में बहुत मर्तबा इंसाफ होने के बजाय इंसाफ का खून होता है। ये पुरानी शिकायत है और दो चार दिन पहले supreme court ने भी इसकी तरफ इशारा किया है कि जजेस को आम आदमी के मामले में, मैं हिंदू मुसलमान के उससे बात नहीं कर रहा हूँ, आम आदमी को ये शिकायत, एक तो कानून इंसाफ हासिल करना एक मुश्किल प्रोसेस हो गया है आज की तारीख में, और उसमें भी नीचे के अदालतें जो हैं वो इंसाफ से ज़्यादा इस पे तवज्जो अगर होने लगे कि उनकी ख़ुद की पसंद नापसंद क्या है, तो ये ठीक नहीं है।
मतलब ज़मीनी हकीकत को नज़रअंदाज किया गया उस तरीके।
जी हाँ, शुक्रिया।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। साफ तौर पर कि जिस तरीके से आज supreme court का फैसला आया, मदरसों के लिए ख़ास तौर पर एक बड़ी जीत ज़रूर है। प्रोड्यूसर पवन कुमार के साथ सैयद मुबश्शिर, Salaam TV, दिल्ली।
या बैठाएंगे आप?